तो दोस्तों स्वागत है आपका हमारी एक नई वीडियो में। तो यार redmi note 8 के लिए यहाँ पर एक गुड न्यूज़ है, क्योंकि redmi note 8 के लिए फर्स्ट बेटा रोम की अपडेट miui 12.5 जो है यहाँ पर रिलीज कर दी गई है। तो यहाँ तो यहाँ पर आपने सुना होगा आपको नया boot animation sound and boot animation different यहाँ पर देखने को मिलता है। तो ये है miui 12.5। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने जो है डिवाइस को अनलॉक कर लिया है, ये फुली इंस्टॉल्ड है। तो अगर मैं यहाँ पर सेटिंग्स में जाता हूँ तो आपको यहाँ पर दिखा देता हूँ माई डिवाइस। तो यहाँ पर लिखा आ जाता है miui 12.5, ये वीकली नाइटली अपडेट है, अभी जो है क्लोज्ड बेटा में चल रही है, तो आप इसे अभी ऐसे इंस्टॉल नहीं कर सकते, आपके पास कस्टम रिकवरी होनी चाहिए। तो ये है 21.12। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं और इसमें दोस्तों आपको यहाँ पर Android 11 की सपोर्ट देखने को मिल जाती है। तो ये पहले भी आ चुकी थी, पहले miui 12 में थी, अब miui 12.5 में हमें देखने को मिल जाती है। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं फुली जो है मैंने इंस्टॉल किया हुआ है। तो आप देखेंगे यहाँ पर नया जो है वो साउंड आपको यहाँ पर देखने को मिलता है, सुनने को मिलता है जब आप अपने डिवाइस को अनलॉक करते हैं। चार्जिंग में भी चेंज कर दिया गया है और अगर आप यहाँ पर ये जो लॉन्चर देखेंगे तो नए एनिमेशंस के साथ ये जो है जूम इफेक्ट आपको जो है वो देखने को मिल जाता है। तो यहाँ पर आप देखेंगे काफ़ी अच्छे नए एनिमेशंस हैं। तो यहाँ पर अगर हम सेटिंग्स में जाते हैं तो बाकी सब कुछ सेम है दोस्तों। यहाँ पर अगर हम वॉलपेपर एंड पर्सनलाइजेशन में जाते हैं तो यहाँ पर यार अब आपको पूरी नई लुक यहाँ पर देखने को मिल जाती है। तो यहाँ पर आपको आइकॉन्स देखने को मिल जाते हैं जो भी आपने यहाँ पर लगाए हुए हैं। तो ये क्लासिक एंड साइज चेंज कर सकते हैं। तो यहाँ पर आप जो है वो चेंज कर पाएंगे कि कौन, कौन सा फ़ॉन्ट आपको चाहिए, बड़ा चाहिए, छोटा चाहिए, आप इसको बड़ा छोटा यानी कि जो है वो स्लिम भी कर सकते हैं, फैट भी कर सकते हैं। और वॉलपेपर्स में आपको यहाँ पर कुछ इस प्रकार के वॉलपेपर मिल जाते हैं। तो ये नए वॉलपेपर यहाँ पर आए हैं और यहाँ पर आपको डायनामिक वॉलपेपर भी देखने को मिल जाते हैं। अभी ये इंडिया में आएंगे या नहीं इसके बारे में तो नहीं पता है, पर यहाँ पर आप देख सकते हैं तो काफ़ी अच्छे अच्छे वॉलपेपर्स आपको यहाँ पर देखने को मिल जाते हैं। तो बाकी दोस्तों आपको यहाँ पर रिंगटोन में जो है वो ये जो है वो डिज़ाइन चेंज कर दिया गया है थोड़ा सा। अगर आप नोटिफिकेशन में जाते हैं तो आपको अब यहाँ पर बहुत सारी रिंगटोन्स देखने को मिल जाती हैं। तो यहाँ पर आप देखेंगे काफ़ी सारी रिंगटोन्स आ चुकी हैं। तो अगर हम यहाँ पर जाते हैं तो यहाँ पर आप देखेंगे यार बहुत सारी तो तो यहाँ पर आप सुनेंगे यार बहुत सारी जो है वो रिंगटोन्स यहाँ पर अब आ चुकी हैं। तो ये काफ़ी अच्छी बात है नोटिफिकेशन में। और यहाँ पर बहुत सारी हैं यार, आप यहाँ पर देख सकते हैं अलार्म एंड ऑल that. तो थोड़ा बहुत चेंज यहाँ पर कर दिया गया है। तो यहाँ पर अगर हम डिस्प्ले में आते हैं तो दोस्तों यहाँ पर ये जो है वो डार्क मोड ऑलरेडी इंडिया में आ चुका है, पर अभी जो है इंडिया में नहीं आया, ग्लोबल में आ चुका है, तो ये भी हमें देखने को मिल जाएगा बहुत ही जल्द इंडिया में। पर यहाँ पर होम स्क्रीन में आपको जो है वो कंट्रोल सेंटर थोड़ा सा डिफरेंट देखने को मिल जाता है। तो यहाँ पर आप देखेंगे कंट्रोल सेंटर कुछ इस प्रकार का है, तो इसे ऑफ कर देते हैं। तो यहाँ पर अगर आप इस पर टैप करते हैं तो कंट्रोल सेंटर चला जाता है, अगर इस पर टैप करते हैं तो कंट्रोल सेंटर आ जाता है। तो यहाँ पर स्मार्ट होम भी आपको अब देखने को मिलेगा, तो ये भी एक अच्छी बात है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आप अगर होम स्क्रीन में जाते हैं तो ये जो Navigation BAR है अब यहाँ पर आ चुकी है। तो अगर आप यहाँ पर इसे लगा देते हैं तो बटन्स आ जाते हैं, यहाँ पर टैप कर देते हैं तो आपको Navigation BAR नीचे देखने को मिल जाती है। और अगर आप इसे ऑन कर देते हैं तो यहाँ पर Navigation BAR चली जाती है। पर आपको अगर Navigation BAR पसंद है तो फाइनली दोस्तों Navigation BAR जो है वो यहाँ पर आ चुकी है एंड यार बहुत ही स्मूथ है, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं। तो यह Navigation BAR फाइनली हमें miui 12.5 में देखने को मिलेगी। और बाकी दोस्तों यहाँ पर आपको अरेंज रिसेंट भी देखने को मिल जाता है, यानी कि हॉरिजॉन्टल आप लगा सकते हैं, वर्टिकली भी एंड हॉरिजॉन्टल भी, तो ये भी एक अच्छी बात है यार। तो काफ़ी अच्छा फीचर यहाँ पर लाया गया है। तो बात करें बाकी दोस्तों आपको यहाँ पर प्राइवेसी एंड प्रोटेक्शन में थोड़ी बहुत चेंजेस आने वाली हैं, क्योंकि ये कुछ जो है बोल रहे हैं कि यार प्राइवेसी का काफ़ी ध्यान रखने वाले हैं। तो यहाँ पर आपको जो काफ़ी सारी चेंजेस मिलेंगी। वॉलेट एंड ये जो है I think ये चाइना बेस्ड है, तो इसका कोई फ़ायदा नहीं है अभी, तो इसका तो अभी रहने ही देते हैं, तो इसका कोई फ़ायदा नहीं है क्योंकि ये हमारे यहाँ नहीं आने वाला। तो स्पेशल फीचर में आपको सब कुछ मिल मिल जाता है। तो होपफुली ये भी, ये जो फीचर है टैप प्लस है, तो ये भी हमें इंडिया में होपफुली देखने को मिलेगा। उम्मीद कम है पर शायद हमें देखने को मिल सकता है। गेम टर्बो में दोस्तों कोई भी यहाँ पर जो है वो नहीं आया है गेम बूस्टर, यानी कि जो वॉइस चेंजर है, तो यहाँ पर कुछ इस प्रकार की गेम मिल जाती है। तो यहाँ पर कोई भी आपको जो है वो नहीं मिलता है जो गेम वॉइस चेंजर है। तो दोस्तों बाकी दोस्तों यहाँ पर आप कैमरा देख सकते हैं, तो कैमरे में कुछ ज़्यादा चेंजेस नहीं है, पर फिर भी यार चेंजेस जो है वो लाई गई हैं। तो अगर हम यहाँ पर जाते हैं, मोड में जाते हैं, तो अब आपको जो है थोड़ा सा रीडिज़ाइन देखने को मिलेगा कैमरा में। तो यार यहाँ पर थोड़ी बहुत चेंजेस हैं, पर यार काफ़ी अच्छी चेंजेस आने वाली हैं miui 12.5 में। ये पहली अपडेट है दोस्तों। अब इंडिया में ये कब आती है तो काफ़ी टाइम लगने वाला है, क्योंकि काफ़ी सारी टेस्टिंग होगी अभी, तो टाइम लगेगा। पर दोस्तों फर्स्ट एंड जो है वो अपडेट रिलीज़ कर दी गई है। यही आपको आज दिखाना था कि यार आप सभी के काफ़ी कमेंट आते थे कि यार miui 12.5 का क्या हुआ विद Android 11। तो फाइनली दोस्तों Android 11 एंड miui 12 की टेस्टिंग जो है ऑफिशियली स्टार्ट हो चुकी है। तो होपफुली यार जल्द ही देखने को मिलेगी हमें पब्लिक में। तो यार ये सारी इन्फॉर्मेशन थी यहाँ पर redmi note 8 के बारे में। तो यार आज के लिए बस इतना ही।